Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में आप देखने वाले हैं ladies Pant ki cutting और स्टिचिंग, और इसमें मैं बताने वाली बिल्कुल लाइक बहुत ही बेसिक से और एक एक स्टेप मैं आपको बताऊंगी। वीडियो मैंने लंबी नहीं रखी है, बस आपको वीडियो को बिना स्किप करते हुए देखना है। फिर उसके बाद आपको और दस वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कहीं भी, यकीन मानिए बस इस वीडियो को देख लेने के बाद आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। बस वीडियो को आपको स्किप नहीं करना है। और सबसे बड़ी बात यह है कि कम से कम दो मीटर कपड़ा तो चाहिए ही होता है ये लेडीज़ पैंट बनाने के लिए। और मैं यहाँ पे 1.5 मीटर यानी कि डेढ़ मीटर में मैं बना रही हूँ। और मैं आपको इसमें ऐसा तरीका बना बताने वाली हूँ, ट्रिक, जिससे आप इजीली डेढ़ मीटर में इस पैंट को बना पाओगे। यानी कि लूज़ से लूज़ बनाना चाहो और फिटेड में तो कम कपड़ा लगना ही है, तो आप लूज़ जितना बनाना चाहो उतना भी बना सकते हो आप डेढ़ मीटर फैब्रिक के अंदर। तो सिंपली फैब्रिक की लेंथ वगैरह हम देख लेते हैं क्या है क्या नहीं है, और उसके बाद शुरू करते हैं मेजरमेंट्स वगैरह। देखिए खोल लिया है मैंने फैब्रिक, और जो अर्ज है ना इसकी जो विड्थ है वो चवालीस इंच है फैब्रिक की, और लंबाई जो है वो देख लेते हैं कितना ही। देखिए ऐसे नाप ले रही हूँ, साठ इंच के करीब है ये, साठ इंच है, साठ इंच है। तो हमें तो पैंट की लंबाई चाहिए कम से कम पैंतीस इंच, और पैंतीस का डबल तो हो गया सत्तर इंच, ये साठ इंच ही है। और मार्जिन वगैरह भी ऐड होता है। देखिए फोल्ड करने पे, फोर फोल्ड करने पे इतना छोटा हो रहा है। अब आप सोचिए कि पैंट कैसे बनेगा, तो वो सोचने वाली चीज़ है। वही मैं आपको ट्रिक बताने वाली हूँ, वीडियो को बस आपको एंड तक देखना है। ये देखिए फैब्रिक हमें क्या करना है, सिंपली इस तरीके से फोल्ड कर लेना लेंथ वाइज, सिंपली ऐसे लेंथ वाइज आपको फोल्ड कर लेना है। जैसे जैसे बता रही हूँ वैसे ही आपको करना है, और आप देखेंगे कि बहुत ही ईजी ईजीली। और इस ट्रिक से अगर आपके पास देखिए पैंट के कपड़ा रेडीमेड रेडीमेड सूट जो मार्केट से लेते हैं तो उसमें भी दो मीटर ही आता है, और आप डेढ़ मीटर में रेडी कर पाओगे तो आपका फैब्रिक बहुत सारा बहुत सारा कपड़ा आपका बच जाएगा, तो यूजेबल हो जाएगा वो। और अगर कोई ट्रिक है कम कपड़े में बनाने का तो I think मुझे लगता है सीखना चाहिए वो। तो सबसे पहले देखिए मैंने ऐसे रख लिया है फोल्ड करके, और ऊपर से देख सकते हैं आप थोड़ा कपड़ा बराबर नहीं है तो इसको मैं बराबर कर ले रही हूँ। उसके बाद हम अपने मेजरमेंट्स के अकॉर्डिंग निशान लगाना चालू करते हैं। इस तरीके से हो गया, ये है टोटल लेंथ पूरी। इसी में हमें फ्रंट भी, इसी में हमें बैक भी, दोनों ही रेडी करना है। तो सबसे पहले हम इलास्टिक का निशान लगाएंगे। इलास्टिक का निशान आप डेढ़ इंच भी लगा सकते हैं और दो इंच भी लगा सकते हैं। दो इंच आप तब लगाएंगे जब आपकी इलास्टिक की चौड़ाई जो है ज़्यादा है, और मतलब नॉर्मल एक सवा इंच के करीब है, और थोड़ी सी कम है तो आप डेढ़ इंच लगा दें। एक इंच में इलास्टिक आ जाएगा, हाफ इंच फोल्ड में चला जाएगा। तो मैं यहाँ पर इलास्टिक का जो लेंथ रख रही हूँ वो दो इंच रखूँगी। तो इस तरीके से रख लिया। फोल्डेड साइड मेरे ऑपोजिट है और खुला वाला साइड मेरे सामने है, खुला वाला मेरी साइड में है। इस तरीके दो इंच पे निशान लगाएंगे ऐसे।
और उसके बाद ही हमें निशान, ये इलास्टिक का निशान हो गया, इसके बाद ही हम पैंट की लंबाई डिसाइड करेंगे। तो किसी को पैंट छोटी चाहिए होती है, फुल चाहिए होता है, एटलीस्ट मतलब छत्तीस इंच तक में सबका रेडी हो जाता है पैंट का लंबाई। किसी को सैंतीस भी चाहिए, उसके अकॉर्डिंग आप रख सकते हैं। तो यहाँ पे जो मेरी पैंट की जो लेंथ है वो रेडी लेंथ जो मुझे चाहिए, रेडी लेंथ आपको निशान लगाना है कमर से नाप के। तो यहाँ पर छत्तीस इंच आ रहा है, ये मैंने कमर से रख के नीचे बॉटम तक नाप लिया, छत्तीस इंच आया और दो इंच नीचे से जो फोल्ड होगा वो एक्स्ट्रा मार्जिन वो लगा है। दो इंच ऊपर इलास्टिक के लिए, दो इंच नीचे फोल्डिंग के लिए लगा दिया। तो इसको भी हम निशान लगा लेंगे और उसके बाद इसको भी मिला लेंगे। देखिए अब यहाँ से हमें कमर का निशान लगाना है। कमर जो हमारा जो इसके निशान लगाने के लिए हिप मेजरमेंट हमें देखना होगा। हिप मेजरमेंट आप अपना नापिएगा, जैसे मैं यहाँ पर था एग्जांपल के लिए छत्तीस इंच, तो उसमें लूजिंग चार इंच मैंने ऐड करा तो हो गया चालीस, और चालीस को चार से आपको फिर डिवाइड करना होगा तो दस इंच आ गया। तो मैं यहाँ पे दस इंच पे निशान लगा दूँगी इस तरीके से रखते हुए। ये देखिए ऐसे दस इंच पे निशान लगा देंगे, ये हो गया। और उसके बाद ये कमर का निशान हो गया। अब हमें आसन का निशान लगाना होगा। तो आसन मैं यहाँ पे तेरह इंच रख रही हूँ। तो ऐसे ही सेम हमें यहाँ पर दस इंच आया, चालीस को आप चार से डिवाइड करोगे, भाग करोगे तो दस इंच आया, तीन इंच में इसमें लूजिंग ऐड कर रही हूँ, तेरह इंच आसन हो गया। तो तेरह इंच में आसन पे निशान लगाऊंगी नीचे इस तरह से रखते हुए। तेरह इंच पे निशान लगा देने के बाद थोड़ी सी दूरी पे हम रख के फिर से तेरह इंच पे निशान लगाएंगे। और यहाँ देखिए कितना निशान लगाना होगा हमें, दस इंच पे निशान लगाना होगा। ऊपर हमने कमर का दस इंच निशान लगाया, नीचे भी दस इंच पे लगाएंगे ऐसे रखते हुए यहाँ से। और फिर ऊपर से भी हमें सीधा मिलाते हुए निशान लगा लेना यहाँ से। यहाँ पे हमें लगाना होगा तेरह इंच, ये मिल गया मिड, तो इसको हम मिला लेंगे। तो ये एक बॉक्स शेप टाइप का बन गया है। तो इसमें हमने आसन और कमर का निशान लगा लिया है। अब हमें जो निशान लगाना है, ये हाफ इंच देखिए यहाँ सिलाई में तो जाएगा ही। अब क्रॉच का निशान लगाना है यहाँ से हमें दो इंच इस तरह से, और मिड में से एक इंच निशान लगाएंगे ऐसे, और इसको मिला लेंगे, गोल शेप दे देंगे, राउंड शेप हल्का हल्का मिलाते हुए। उसके बाद अब हमें यहाँ पर लंबाई जो हमने निशान लगाया हुआ है इसको पूरा और थोड़ा आगे तक एक्सटेंड कर लेंगे, बढ़ा लेंगे। और देखिए इस तरीके से रखते हुए छत्तीस इंच ही आ रहा है ना, वहाँ पर हम चेक कर लेंगे इस तरह से। ये निशान हमने लगा लिया है। मार्जिन का दो इंच हमने रखा था उसे भी निशान लगा ले रही हूँ। और अब हमने यहाँ पे जो निशान लगाया था ना, दो इंच का क्रॉच का मार्जिन छोड़ते हुए इसके मिड का निशान लगाएंगे। दस इंच था तो बीच में आ गया पाँच इंच, तो ऐसे पाँच इंच नीचे तक लगाएंगे इस तरह से, नीचे तक लगा देंगे पाँच इंच मार्जिन निशान।
और इन निशानों को मिला लेंगे हम इस तरह से। मिला लेने के बाद अब हमें नीचे बॉटम का निशान लगाना है। जैसे कि मुझे बॉटम जो चाहिए मोहरी छः इंच चाहिए, तो छः का आधा हो गया तीन इंच, तो तीन इंच उधर की साइड, तीन इंच इधर की साइड, लाइन की जो बीच वाली लाइन है उससे मिला लेंगे। और ऐसे हल्का हल्का निशान मारते हुए आप इसको शेप दे सकते हो, वरना लेग शेपर की हेल्प से भी आप शेप दे सकते हो। इस तरह से रख के मिला लेंगे। ऐसे थोड़ा सा एक डेढ़ इंच नीचे इधर की साइड रखते हुए, यहाँ पर नीचे से रखते हुए इस तरीके से यहाँ पर भी निशान लगा लेंगे। फ्रंट तो रेडी हो गया है ये, और उसके बाद हमें बैक का निशान लगाना होगा। सबसे पहले हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। एंड गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। सारे मेजरमेंट्स और फार्मूलाज मैं स्क्रीन पे रख रही हूँ और आप उसको देख के ईजीली सीख सक सीख सकते हैं। और जो ये मैं कटिंग कर रही हूँ ना, देख सकते हैं आप, इसमें कोई मार्जिन मैं नहीं ले रही हूँ, क्योंकि हमने मार्जिन ऑलरेडी ऐड करते हुए इसको निशान लगाया है। तो मार्जिन हमें नहीं रखना है इसमें कटिंग करते समय। जो हमने चौक से निशान लगाया है बिल्कुल उसी पर हमें इसको कटिंग कर लेना है। तो ये कटिंग तो हो गया ही, देखिए फ्रंट पार्ट निकल आया दो पल्ला फ्रंट के लिए, और हमें बैक का कटिंग करना है। तो बैक का करने के लिए क्या करना होगा, ये देखिए कपड़ा बचा है। अब आप सोच सकते हैं कैसे करना होगा इसको, इतना है। तो ये थोड़ा सा ट्रिक है इसमें, तो आप सीख जाएंगे तो कम कपड़े में भी निकाल सकते हैं। सबसे पहले हमें दो इंच का निशान लगाना होगा यहाँ पर, इस तरह से दो इंच का निशान लगाएंगे, क्योंकि देखिए बैक जो होता है बैठने में पीछे से खींचता है, तो बैक जो है बैठने में पीछे से खींचे ना और बीच में आसन के पास खिंचाव ना आए, परफेक्ट शेप बने, तो इसीलिए आपको बैक से दो इंच एक्स्ट्रा रखना होता है। तो दो इंच का निशान लगा देंगे और जो फ्रंट वाला जो पैंट है ना हमारा, उसको ऐसे इसके नीचे से रखते हुए निशान आ, बाकी लंबाई वगैरह देखेंगे इस तरीके से। दो इंच नीचे से हमने रख लिया पैंट को, फ्रंट वाले को। और देखिए आपने जो हमने कटिंग करा था एक साइड से पैंट फ्रंट वाला, अब उसी को घुमा दिया, उसी में हम बैक की कटिंग कर रहे हैं। अब अब इस यहाँ से क्या करना है, ऊपर निशान लगा दिया हमने, दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेते चले आना नीचे तक, ऐसे इस तरीके से। ये दो इंच नीचे लगा दिया, ऐसे यहाँ पर दो इंच लगाएंगे, पूरा नीचे तक दो इंच लगाएंगे। और नीचे आते आते ना आप हल्का हल्का डेढ़ एक इंच तक रख सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैंने पूरा दो इंच ही रखा है। अब इन लाइंस को ऐसे मिला लेंगे। मिला लेने के बाद यहाँ से इन लाइंस को भी इस तरीके से मिला लेना और सेम इसको भी क्रॉच का जो है एक इंच देते हुए राउंड शेप दे देंगे इसको। और नीचे वाले जो पार्ट है उसमें आप लेग शेपर की हेल्प से या डायरेक्ट लाइंस जो हमने निशान लगाई है उसको बस आपको मिला लेना है। और जो ऊपर बैक वाला पार्ट है, ये देखिए आसन वाले पास से इस तरीके से तिरछा निशान लगाना है, ऐसे तिरछा रहना चाहिए।
अब इसको हम मिला लेंगे इस तरीके से, ऐसे। ये हो गया। सिंपली इतना ही हमें करना था और दो इंच बस एक्स्ट्रा बढ़ाना था बैक में, बहुत ही इजी होता है। अब इसकी हमें कटिंग कर लेनी होगी इस तरह से। ऐसे ही हमें कटिंग कर लेना है इसका। ये देखिए साइड में जो एक्स्ट्रा है ये फैब्रिक, इधर हमें कुछ भी एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं रखना, बिल्कुल फ्रंट की तरह मिला के कटिंग कर देना है। और यहाँ पर जो हमने दो इंच एक्स्ट्रा रखा है वहाँ से जो हमने निशान लगाया इसको कट कर देना है इस तरह से। ये हो गया। और उसके बाद जो हमने ऊपर वाले पार्ट में हमने निशान लगाया इसको भी कट कर लेंगे इस तरह से। तो ये आप देख सकते हैं कितना इजीली डेढ़ मीटर कपड़े में हमने बैक पार्ट भी कटिंग कर लिया है, वो भी अच्छे खासे मार्जिन के साथ। और मैंने यहाँ पे छत्तीस इंच कमर का बताया, चार इंच लूजिंग ऐड करके, तो यहाँ तक छत्तीस हिप जिनका है वो, वो सारे इसको बना सकते हैं इजीली इतने डेढ़ मीटर कपड़े के अंदर। बस आपको एक साइड से कटिंग करना है फैब्रिक के और फिर घुमा कर दूसरी साइड से कटिंग कर लेना है, घुमा के रखना है और उसमें बैक वाला पल्ला आपका रेडी हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा फ्रंट बैक दोनों रेडी हो गया और एकदम परफेक्ट जैसा हमें चाहिए था वैसा बन गया। और उसके बाद अब हमें इसमें पॉकेट लगाना है, तो पॉकेट के लिए भी देख लेते हैं। फैब्रिक इसमें ऐसा नहीं ख़त्म हो गया, देखिए एक तो ये बचा हुआ है और उसके बाद एक फैब्रिक और बचा हुआ है, तो इसमें हमारा पॉकेट बन जाएगा। ये देखिए एक ये बचा हुआ है, थोड़ा बहुत और है, तो जिसमें हमारा पॉकेट बन जाएगा हम उसका यूज़ कर लेते हैं। ये दोनों साइड से खुला हुआ था, एक साइड से हम इसकी सिलाई लगा देंगे और पॉकेट का जो शेप होता है वो दे देते हैं इसके अंदर। पहले तो यहाँ से कटिंग कर लेंगे, बराबर नहीं है क्योंकि ये। और लेंथ आप पॉकेट की जो है बारह तेरह इंच चौदह इंच तक रख सकते हैं। मैं यहाँ पे तेरह इंच रख रही हूँ, तेरह इंच पे निशान लगा दूँगी। लंबाई पॉकेट की तेरह इंच है, चौड़ाई मैं यहाँ पर रख लूँगी पॉकेट की सात इंच, सेवन इंच, सात आठ छः इंच तक आप रख सकते हैं इसको। सात इंच रख लिया इसको मैंने इस तरह से। ऊपर भी सात इंच पे निशान लगा देंगे और इसको मिला लेंगे और इसको यहाँ से राउंड शेप दे देंगे हल्का सा। ऐसे इसकी कटिंग कर लेनी है हमें। तो ये पॉकेट रेडी हो गया है।
पॉकेट तो हमने रेडी कर लिया।
उसके बाद हम इसकी सिलाई देख लेते हैं किस तरीके से करना है। देखिए ये वाला पल्ला जो खुला है ना, इसको हम सिल लेंगे पहले, तो एक साइड से सिला होना चाहिए, जहाँ से राउंड शेप है वो वाला पल्ला खुला रहेगा। अब यहाँ पे फ्रंट वाला जो पल्ला है ना वो देख लेते हैं। इनके पहले हमें आपको आसन सिलने होंगे, ये जो आसन इसके सिलने होंगे। फ्रंट के दो पल्ले अलग कर लेने हैं, बैक के दो पल्ले अलग कर लेना है और इन दोनों आसन को मिलाते हुए सिल देना है हमें। इसको सिल देंगे और आसन सिल लेने के बाद इसमें हमें अब पॉकेट अटैच करना तो पॉकेट किस तरीके से सिलना है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये बैक पल्ला है पैंट का और ये वाला जो है फ्रंट पल्ला है। जो बड़ा वाला हिस्सा है फ्रंट वाले पल्ले का है। तो इस साइड में हमें लगाना है पॉकेट तो हमें पहले ना दो इंच तो इलास्टिक का निशान लगा लेना, इलास्टिक लगेगा। फिर हमें दो इंच और नीचे निशान लगाना है, उसके बाद हमें पॉकेट का निशान लगाना होगा, ठीक है। तो दो इंच नीचे निशान लगाएंगे यहाँ पर, ये हो गया। इसके बाद हम पॉकेट का निशान लगाएंगे। यहाँ से पॉकेट जब हाथ जो आप डालोगे साढ़े पाँच इंच या छः इंच रख सकते हो। मैं यहाँ पे फाइव पॉइंट फाइव इंच यानी कि साढ़े पाँच इंच रख रही हूँ। अब यहाँ पे हाफ़ इंच का मार्जिन इस तरीके से दे देना। ये देखिए हाफ़ इंच इस तरीके से ये हाफ़ इंच हो गया। इसको मिला लेंगे, यानी कि इतना ही हमें सिलाई में लेना है पॉकेट में। अब सेम यही हम पॉकेट में निशान लगाएंगे। इसको खोल लेंगे हम। रखना किस तरीके से, देखिए इस तरीके से पॉकेट जो है ऐसे रखाएगा ये। किसी भी एक साइड से आप रख लें पॉकेट को, कोई दिक्कत नहीं, कोई सी भी साइड से, जहाँ पे राउंड शेप है दोनों में से कोई सा भी एक साइड। ऊपर से पहले हम दो इंच का निशान लगाएंगे, ये तो ज़रूर लगाना है। उसके बाद नीचे हम सेम 5.5 इंच का निशान लगाएंगे जो कि हमने पैंट में लगाया था। 5.5 इंच का लगाएंगे, हाफ इंच का मार्जिन सेम मिला लिया। अब इसके ऊपर रखते हुए दोनों को इस पर सिलाई लगा देंगे। जो हमने निशान लगाया उसी के ऊपर सिलाई लगाना है। देखिए लगा दिया सिलाई। उसके बाद उसके साइड साइड से जहाँ पे हमने सिलाई लगाई उसकी बाहर की साइड से उतना ही हाफ इंच का कट मार देना है। कट मार लेने के बाद ऐसे इसके ऊपर रख लेना और नीचे से इसको सिल देना यहाँ तक। सिल दिया है मैंने। सिल देने के बाद इसको पलट लेंगे, सीधा कर लेंगे, सीधा कर लेंगे। सीधा कर लेने के बाद इसको हम पीछे की साइड पलट देंगे ताकि पॉकेट पीछे चला जाए। ऐसे इस तरीके से सिल देंगे, रख लेंगे इसको। उसके बाद इस पर हम सिलाई लगाएंगे। पहले इसको अच्छे से सेट कर लेंगे क्योंकि पॉकेट जब आप सिलोगे तो इधर उधर होगा। तो पहले इसको सेट कर लेंगे। सेट कर लेने के बाद इसके किनारे किनारे पे हमें सिलाई लगा देना है ताकि पॉकेट इधर उधर ना हो, इलास्टिक लगाते समय और सिलाई लगाते समय ऐसे सिल देना है इसको ताकि पॉकेट ना सिल जाए। ध्यान रखना है, एकदम किनारे किनारे से सिलना है इसको हमें। तो सिलाई लगा दिया, देखिए अब इससे इधर उधर नहीं हो रहा है, ये ये जॉइंट हो गया है। और ये ऊपर की साइड से सिल जाए तो ऊपर से जो खुला हुआ पॉकेट है वो भी बंद हो जाएगा। तो बस एक साइड से जहाँ से हम हाथ डालेंगे वहाँ से खुला रहेगा। अब इसको ऐसे मिला लेना है। मिला लेने के बाद दोनों साइड से किनारियों को सिल देना है और जो पॉकेट वाली साइड है वहाँ ध्यान रखना, जहाँ से हाथ डालना है वो वाला खुला वाला साइड ना सिल जाए, उसको ध्यान में रखते हुए सिलाई लगाना है। तो दोनों साइड हमने सिल दिया है। सिल देने के बाद ऑलमोस्ट हमारा पैंट रेडी हो जाएगा। अब नीचे का जो बॉटम है वो हमें फ़ोल्ड करना है। पहले तो दो इंच का निशान लगाना होगा क्योंकि हमने दो इंच का ही निशान मार्जिन लिया था फ़ोल्ड करने के लिए। तो हम दो इंच का ही निशान लगाएंगे इस तरीके से और इसको ऐसे फोल्ड करते हुए सिल देंगे।
उसके बाद इलास्टिक कैसे डालना है वो देख लेते हैं, और क्योंकि बैक का कपड़ा तिरछा है तो वो किस तरीके से सिलेगा वो भी देख लेते हैं। तो पहले तो फ्रंट में तो हमने दो दो इंच का निशान लगाया था मार्जिन, तो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं, उतना ही फोल्ड कर देना होगा। बट दिक्कत यहाँ पर आपको समझने में ये आ रही होगी कि बैक में तो कपड़ा तिरछा है, वो कैसे होगा, तो उसको देख लेते हैं। बैक पल्ले में लेकर आएंगे, जो तिरछा है तो कोई बात नहीं, हमें इस बात का ध्यान नहीं रखना कि तिरछा है, हमें दो इंच का निशान लगाना है बस। ये देखिए दो इंच का इस तरीके से निशान लगाते जाएंगे कपड़े पे, तिरछा ही चलते जाएंगे इस तरह से। इधर भी निशान लगा लेंगे तो फ्रंट का जो दो इंच है ना उससे जाके ये खुद ही मिल जाएगा। ये देखिए ऐसे मिल गया, ये इनको भी मिला लेंगे। अब बस जो हमने दो इंच का जो मार्जिन दिया है ना, बस ऐसे इसी किनारे से शुरू करना और ऐसे फोल्ड करते हुए सिल देना। कपड़ा थोड़ा जहाँ पे जो तिरछा है उसकी साइड ना फलकेगा, उठेगा, यानी कि एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा सा लगेगा, तो उसको आपको दबाते हुए थोड़ा सिलना है और थोड़ी सी जगह जो है खुला छोड़ देना ताकि आप इलास्टिक डाल सकें। तो सिल दिया है, बैक देखिए तिरछा है अभी भी और वो तिरछा ही रहेगा, तभी तो आप बैठोगे तो पीछे से खींचेगा नहीं। और फिर आपको अपने ए, कमर के नाप के अकॉर्डिंग इलास्टिक की कटिंग कर लेना है और जहाँ से आपने थोड़ा सा मार्जिन छोड़ा है उसमें डाल लेना है इसको, ठीक है। जो पैंट का जो बैक होता है वो हमेशा बड़ा होना चाहिए, तभी आपकी फ़िटिंग सही आएगी या बैठने आप में आपको दिक्कत नहीं होगी। सिल दिया है मैंने, सिल देने के बाद देखिए इसको आयरन कर दिया मैंने। और इस तरीके से करना है, जो इसका जो जो फ्रंट है ना अच्छे से आपको आयरन कर देने के बाद इस तरीके से नज़र आएगा। ये देखिए बिल्कुल रेडी हो गया अच्छे से और बहुत ही इजी तरीके से। मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, एक एक स्टेप मैंने समझाया होगा, आपको समझ में आई होगी। और फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही था और thank you so much for watching this video. Thank you. Video अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.